प्यारे बच्चों, आज मैं आपके बीच एक कहानी लेके आया हूँ। वह बरदराज की कहानी है। बात थोड़ी पुराने समय की है। एक बच्चा था, उसका नाम था बरदराज। वो अपनी स्कूल में पढ़ने जाता, लेकिन उसको सीखने की जो क्षमता उसकी थी वो थोड़ी कमज़ोर। तो लोग उसे कई बार चिढ़ाते थे कि मंद बुद्धि का है, बुद्धू है। उससे बड़ा दुखी रहता था वो। आप भी किसी को चिढ़ाते होंगे तो आप भी महसूस करते होंगे कितना बुरा लगता है। उसे भी बहुत बुरा लगता था। फिर वो एक दिन स्कूल छोड़ करके बाहर निकल गया, निराशा में इधर उधर भटका रहा। तो उसने प्यास लगी थी तो एक कुएं के पास गया वो। उसने देखा कि कुएं में एक बाल्टी लटकी हुई है। उसने रस्सी डाल करके कुएं के नीचे से पानी निकाला, पानी पिया, प्यास बुझाई और फिर निहारने लगा। कुआं का जो चबूतरा था वो पत्थर से बना था और रस्सी से पानी लाने ले जाने का काम होता था। रस्सी के घिसने से पत्थर पर निशान बन गए थे। इस घटना ने उसके जीवन में बड़ा बदलाव लाया और उसने एक दोहा लिखा, आप जानते भी होंगे, उसे मैं बता रहा हूँ। उसने लिखा, करत करत अभ्यास ते जरमति होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। इसका अर्थ तो आप जानते ही होंगे कि बार-बार अभ्यास करने से आदमी अच्छा जानकार हो जाता है। ऐसे जैसे रस्सी जो कोमल होती है, लेकिन वो बार-बार जब घिसी जाती है तो पत्थर पर भी निशान उग जाते हैं। अब इसमें दो तीन बातें गौर करने लायक हैं। एक पहला शब्द है ये जरमती, इस पर ध्यान दीजिए। ऐसे तो कोई जरमती होता नहीं, मेरा मानना है कि सभी बच्चे अच्छे होते हैं। हाँ, कोई धीरे सीखता है, कोई दो तीन बार पढ़ने के बाद समझ पाता है, तो उसको कई बार लोग बोलते हैं जरमती, जिसकी मति में जड़ता है। ऐसा हमारे साथ, आपके साथ, किसी के साथ हो सकता है कि वो एक बार में नहीं समझता, कई बार में समझता है। लेकिन सबकी इच्छा होती है सुजान बनने की। तो आदमी, बच्चा यहाँ है और लक्ष्य यहाँ है। ये सुजान बनना उसका लक्ष्य है, मतलब अच्छा जानकार बनना, जिस विषय में उसकी रुचि है, गणित में, हिंदी में, अंग्रेजी में, उसमें प्रवीण होना, उसमें दक्षता हासिल करना, उसमें बेहतर करना, ये लक्ष्य है। तो पहला स्टेटस है जरमती का, मतलब बुद्धि सामान्य है, मन नहीं लग रहा है पढ़ने में, विषय में रुचि नहीं है, लेकिन वो बनना चाहता है सुजान।
पूरी तरह संभव है बनना। कई बार हम लोग कह देते हैं कि नहीं, गणित इसके बस का नहीं है, अंग्रेजी तो ये सीख ही नहीं सकता। पूरी तरह गलत धारणा है। हर बच्चा अपने विषय में, वो खेल हो, वो साइकिल चलाना हो, कंप्यूटर चलाना हो, अंग्रेजी बोलना हो, स्पीच देना हो, गणित हो, हर वस्तु हर विषय में वो प्रवीण हो सकता है, सुजान हो सकता है, जानकार हो सकता है। कैसे? अभ्यास के द्वारा। ये अभ्यास शब्द जो है यही मेथड है। स्टेटस है जन्मति का, ऑब्जेक्टिव है सुजान बनना, तो उसका मेथड है अभ्यास। अभ्यास के माध्यम से बार बार करने से, यहाँ लिखा भी है करत करत, एक बार नहीं बार बार, बार बार अभ्यास करके सामान्य बच्चा भी सुजान हो सकता है। अब यहाँ एक बात गौर करने की है कि अभ्यास रटना नहीं है। प्रायः शिक्षक या अभिभावक अभ्यास का मतलब समझते हैं रटना, रटना नहीं है। साइकिल का ही उदाहरण लें, जब कोई बच्चा साइकिल चलाता है तो थोड़ा गिर जाता है, कभी कभी बाएं गिरता, कभी दाहिने गिरता, कभी हैंडल टेढ़ी हो जाती। क्या वो चलाना छोड़ देता है? जो चलाना छोड़ता है वो नहीं सीख पाता है, लेकिन बार बार सीख चलाते रहने से वो फिर तेज़ी से साइकिल दौड़ा लेता है। और भी कई गतिविधियाँ जब बार बार आप करेंगे तो उसमें आपको प्रवीणता आ जाएगी। क्रिकेट खेलेंगे, दौड़ने में आप आगे आएंगे, व्यायाम करेंगे, गणित बनाएंगे, जो भी आपकी इच्छा हो उसको बार बार करना पड़ेगा। हाँ, एक बात अवश्य है कि एक ही तरह की क्रिया बार बार करने से उब जाता है आदमी, इसलिए उसमें रोचकता हो, एक्टिविटी बेस्ड हो, तो वह ज़्यादा बेहतर आएगा, उसमें मज़ा आएगा। और कई उदाहरण हैं, अपने यहाँ सामान्य बुद्धि के लोग भी बड़े बड़े महापुरुष बने। एक पाब्लो पिकासो का लोग उदाहरण बताते हैं। वह तीन मिनट में एक चित्र बनाकर एक महिला को दिया। महिला ने पूछा, ये तो बड़ा सुंदर है, बहुत जल्दी बन गया। बोला, यह जल्दी बनाने के लिए मैं पचास वर्षों से मेहनत कर रहा हूँ। ऐसे वैज्ञानिक हैं, लेखक हैं, कलाकार हैं, गायक होते हैं, कोई नृत्य करता है, कोई तबला बजाता है, वो बार बार अभ्यास करता है। तो मेरा आपसे आग्रह है बच्चों से कि आप जो सीख रहे हैं बार बार करिए, बार बार अपने को दोहराइए, फिर आप भी सुजान बनेंगे और आपका जो लक्ष्य है उसे अवश्य प्राप्त करेंगे। कुछ शिक्षक, कुछ अभिभावक अपने बच्चे के बारे में बोलते कि यह बड़ा तेजस्वी है। अच्छी बात है, तेज होना खुशी की बात है, लेकिन तेज बच्चा भी यदि बार बार अभ्यास करेगा तो वहाँ तक पहुँच पाएगा जहाँ वो पहुँचना चाहता है। यदि अभ्यास नहीं करेगा तो शायद वह मुकाम नहीं मिले जो वो चाहता है। इसलिए सबको अभ्यास करना है, बार बार करना है और अपने लक्ष्य को प्राप्त करना है। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।